नमस्कार दोस्तों, मैं पूजा आपकी दोस्त bhakti me shakti चैनल में आपका स्वागत करती हूँ। दोस्तों, आज मैं आपके लिए एक विशेष टॉपिक लेके आई हूँ जो कि एजुकेशन है। एजुकेशन यानी शिक्षा। शिक्षा आप तो जानते ही हैं कि हमारे जीवन में कितनी विशेष महत्व है। बिना शिक्षा के तो आज के मॉडल ज़माने में कुछ किया ही नहीं जा सकता, क्योंकि इस मॉडल ज़माने में इतना कंपटीशन बढ़ चुका है कि बिना कंपटीशन के ना तो कोई बिजनेस है और ना ही कोई जॉब है। बिना शिक्षा अच्छी लिए हुए ना तो हम कोई जॉब कर सकते हैं ना ही बिजनेस। इसीलिए ना जाने हम लोग कितनी दूर दूर एजुकेशन के लिए जाते हैं, फॉरेन जाते हैं, अच्छे अच्छे लोग स्कूल में एडमिशन कराते हैं ताकि हमें अच्छा knowledge हो और हम बड़े होके कोई अच्छा जॉब या अच्छा बिजनेस कर सकें। तो दोस्तों, आइए हम आज आपको एक ऐसी चौपाई का knowledge करवाएंगे, ऐसी चौपाई बताएंगे जिसको करने से आपकी हर प्रकार की एजुकेशन यानी शिक्षा, चाहे वो वेद पुराण की हो, चाहे इंग्लिश मीडियम की हो, चाहे फॉरेन की हो, यदि आप इस चौपाई का जॉब करते हैं, चाहे आप एलएलबी कर रहे हो, चाहे बीटेक कर रहे हो, चाहे बीकॉम कर रहे हो, चाहे बीएससी कर रहे हो, चाहे पीएचडी कर रहे हो, चाहे टीटी कर रहे हो, कोई भी जॉब कर रहे हो या कोई भी एजुकेशन में आप शिक्षा ग्रहण कर रहे हैं, तो पढ़ने से पहले जब आप अपनी पढ़ाई, अपनी स्टडी स्टार्ट करें तो इस चौपाई को सिर्फ आपको दो तीन बार या सिर्फ एक ही बार बोलना है।
एजु
दिल से भगवान का ध्यान करके जब भी आप इस चौपाई का जाप करेंगे तो आपकी अंतरात्मा जो मन शांत हो जाएगा और आपके दिमाग तेज हो जाएगा, जिससे आपको ज़्यादा से ज़्यादा याद होगा और आपका मन शांत हो जाएगा और आपका दिमाग ओपन हो जाएगा। ज़्यादा से ज़्यादा आपको पढ़ने में मन लगेगा और ज़्यादा से ज़्यादा आपको याद होगा।
तो
आइए हम बताते हैं वो कौन सी चौपाई है, क्या बोलना है हमें। हमें बोलना है, कुर गृह गए पढ़न रघुराई, अल्पकाल विद्या सब आई। गुर गृह गए पढ़न रघुराई, अल्पकाल विद्या सब आई। इतना कहकर आपको फिर अपनी पढ़ाई या अपनी स्टडी शुरू करनी है। तो दोस्तों, यदि आप ऐसा करते हैं तो आपको ज़रूर से ज़रूर लाभ होगा। ये करके देखिए, आपको ज़्यादा से ज़्यादा याद होगा, ज़्यादा से ज़्यादा आप होमवर्क करेंगे और ज़्यादा से ज़्यादा आपका पढ़ने का मन करेगा। तो दोस्तों, इसे ज़रूर करिए। तब तक के लिए धन्यवाद।